किसी भी भारी ब्लोगों को तुमने बेचा हां क्या करोगा फिर त्यां दखना मैं भाडी स्वाइबान सेना से बोल रहा हूं हां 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 ठीक है दिल्ली वाले आओ और नौन उत्रहखंडी आओ तो मैंने यह बोला है कि दिल्ली वाले आओ और नौन उत्रहखंडी आओ मैं काम कर रहा हूं है मैं चौर आले की बेटम से जैसे उत्रहफंड कर रहें को बहुत बने कानों कराईब जो के ने लिए बोलुओ ना चेर्ट त्यूसर shift क्या रिसेंटली की जैसे उत्रहखंड में बहुत कर दो जयादा चाहरा है भू कानून को लेकर गुवर्मेंट ने तो भू कानून के लिए कोई स्कीम नी बनाई है तो जो बाहर के जुआ के लोगों को लेंड बेच रहें जिसे डैली वगढ़ा के लोग आ रहे लोकल लोग आ रहे अभी रिसेंटली क्या वाश असवाल को भी भी धमकी आई है मुझे भी धमकी आई है तो यह धमकी के ओपर एक वीडियो जो मैं बताना जाता हूं को और नंबर से कॉल आगया भी देखते हैं अलो अलो अश्वाजी वोड़ रहे हैं हां जी आपके हम नाश्म हाइवें से उप्दर राशी साथ हैं हां जी बोलिए अधिया अधिया ना उसमें आप इंस्टा डाला ना तो इस अधिन है और यूटूब तीनों में डाला दें तुट्वारों को क्यों आप अपको इत्लांट डेंगर रहे हैं आप बाहर का लोगों को तरुट ही है मैंने कहां पर बोलाए कि आप उत्राखंड वालों नहीं हैं बाहर वाली ले सत्ते हैं अधिया क्या हो रहा है कि मेरी वां सुनीया आप इंसली तरफ जाहेंगे ना तो सही कर रहा है कर हमारे काव में वैसे चीज़ होते तो हमको भी लगता कि बही दिल्ले वाले नहीं जैट है जिसमें क्या कर रहे हैं कि वीडियोज बना रहे हैं जिनकी प्रॉप्टीज है उसके रिकार्डिंग की वहाँ पे जाके वो उसको सेल आउट कर सके तो कस्टमर उनको रीच करे जो प्रॉप्टी ओनर्स है उसके लिए वो वीडियो बना रहे तो उनको धमकी आईए तो जैसे कि आपने देखा कि स्वेश को धमकी आईए वैसे ही मुझे भी धमकी आई थी कमेंट में बट मुझे नहीं पता था वব तो इसे काल मिला हो तो मैंने क्याओं अब Dalya मैं राइडर हूँ आई कारता हूँ मैं एक्टिवा से राइट करता हूँ ले लदा केदारनाथ बदरीनाथ सब राइट्स की है वैसे चंडीगड रहता हूँ पर पोड़ी का रहने वाला हूँ और उत्राघंड से एक अपना अलग लगाव है अभी मैं चार धाम के लिए निकला था भी सप्रेल को मैं करा उन्होंने एक्टिवा से मुझे देखके और मुझे मिले थे वो धारी देवी में उसके बाद अभी रिसेंटली जो मैं इस ट्रिप में किया था यहां पर भी एक भाई स्पेशली शिरी नगर आये वो मुझसे मिले स्कूटी से जो मैं आया होना सही बतारो रेली में भाई आपकी वीडियो से इंस्पायर होके मैंने जब भाई चंडीगड से कर सकते हैं तो यार मैं डेली से क्यों नहीं कर सकता तभी भाई मैंने अपनी स्कूटी उठाई और देखो अभी शिरी नगर तो वहां पे कहवा ह हमारा एक अच्छा बाउन बन की हमने तुंगना ट्रिप भी साथ में किया और मेरे एक दो और वी ऐसे लोग थे तो हम सर्चाउट कर रहे हैं देख रहे हैं प्रोप्टी बगर तो मैंने वहां पे बात का जिकर किया जब मैं चंडीगड आ रहा था उस व्लोग में और जैस एक आपकी नेगटिव इमेज भी चले जाती हां मैं अंडेस्टैंड करता हूं क्योंकि उस टाइम पर मुझे नहीं समझ में आई थी वह चीज पट अब मैं अंडेस्टैंड करता हूं क्योंकि देखें क्या होता है अगर हम लोग ही लोग बाहर के लोगों को प्रोप्टी i sales बेचेंगे तो फिर वही होगा कि उत्राखंड में में Teach में चलिए अब हैं और सब ऐसी अगर पाहर प्रोप्टी बेचने लग जाए तो वह एक धिकत की बात है तो यह चीज मुझे पहले समझनी आई थी बट मुझे अब आ गही है और आप मैं कोशिश करूँगा कि ऐसी चीज ना हो क्योंकि अभी हम एक प्लान करें तो और मैं सोरी बोलना चाहूंगा उन सबको जिनके साथ भी मेरी बात चीज चल रही थी इस चीज को लेके कि हम उत्र प्लान के लिए अलग लगावरा है यह एक यह अवर्ड है तो विचाइग गोट फ्रॉम जो हमारी चंडीगर की जो गड़वाल सभाए है तो महां से मिला था बिकोज चंडीगर में जैसे की गड़वाली मुवी नहीं लगती थी बहुत पहले लगी थी तो मैंने बहुत ही पहली मुवी ऐसी थी जो PVR में संडे के दिन में हाउस पूल हुआ शो उसके बाद जो PVR के एरिया मेनेजर है उनका सुबह सुबह मुझे 7 वजे कोल आया है कि हमें दूसरा शो खोलना पड़ेगा क्योंकि पिछे से क्राउड बहुत जाला रहा है तो हमने एक ही दिन में द गलती हो जाती है इस चीज को मैंने नहीं सोच जाता मैं एक दोस्ती के नाते की हां यार दोस्त है अच्छे हैं तो है बट अगर हम ऐसे करेंगे हमको देख के भी सारे ऐसे करेंगे तो हरी होगा कि जो उत्तरा खण के लोगों के पास अपनी जमीननी रह जाय maintenant लेकिन मैं य मज में आगया कि हाँ यह चीज एकदम सही कहा रहे हैं लेकिन जहां आपको गुस्सा दिखाना है वो है उत्राखंड गौर्वेंट क्योंकि उत्राखंड गौर्वेंट ने अभी तक भू कानून को लागू नहीं किया है तो आप वहाँ पे जाके सबसे जाता अपना फोर्स जो भी आपने अपनी संस्था बनाई है एक आपने गुरूप बनाया है जो की बहुत अच्छा गाम कर रहा है और अगर कहीं पे होगा कि हम में भी कुछ कॉंट्रिबूशन देना पड़े उसमें तो डेफिनेटली हम उसके लिए कॉंट्रिबूट करने के लिए भी त्यार करें कि आप उत्राखंड में कैसे प्रॉप्टी खरीच सकते हैं तो उसके लिए आपको उत्राखंड गौर्णमेंट को टार्गेट करना होगा कि जल से जल भू कानून लेके आया जाए हम तो समझ गए ठीक है लेकिन जो समझना नहीं चाहरे उनको आप जादा से जादा सम नहीं बताई है तो कहीं ना कहीं उसने हमारी आख भी खोली है दूसरी बात यह है कि इससे और भी जो आने वाले बच्चे हैं या और भी जो content creators हैं उनको भी यह चीज समझ में आएगी कि नहीं यह चीज गलत हो रही थी हम कुछ अच्छा कर सकें उत्राखंड के लिए तो हमारी यही कोशिश होती है और जहां पर हम गलत जा रहे हैं तो अगर महां पर हमें समझने का मोका मिलेगा तो हम उसको definitely उस चीज को समझेंगे हम उसको गलत वे में नहीं लेके जाएंगे कि इसने मुझे यह चीज कैसे अगर वो चीज उसने सही बोली है अगर हम उसमें गलत हैं तो हमें वो एक्सेप्ट करना चाहिए और एक और चीज यह कहना चाहूंगा कि देखिए मैं तो कितने टाइम से मैं कॉंटेंट क्रिएशन कर रहा हूं व्लोग्स बनाता हूं मैं चार धाम पे भी गया तो मैं उत पे और बढ़ी-बढ़ी चीज घर सकते हैं क्योंकि प्लैन तो बहुत बढ़े-बढ़े हैं लेकिन उसके लिए सब कुछ चीजे इंपोर्टेट होती हैं सब कुछ है तो उसके बिना तो कुछ नहीं हो सकता तो अगर आप जाता से ज्याता हमें शेर करें तब जाके हम देख सकते हो तो देखें और अपना प्यार दे थैंक यू सो मुच